Hello everyone, welcome to my channel Sonu.
इतिहास का इतना बड़ा जो कहानी है वो हमारे इधर घटित हुआ था। बट दुख इस बात का है कि बहुत से लोग इस जगह को अभी भी नहीं जानते हैं और इस जगह की जो कहानी है उसे नहीं जानते। गवर्नमेंट इस पे ध्यान दे तो ये बहुत अच्छी टूरिस्ट प्लेस बन सकती है। After all.
Hello everyone, welcome to my channel Sonu show. तो आज का जो ब्लॉग है वो खास ब्लॉग है क्योंकि आज सेकंड पार्ट में रिलीज कर रहा हूँ। मधुबनी वाला जो उच्चैठ दुर्गा स्थान वाला जो ब्लॉग था उसका मैंने फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी रिलीज कर दिया है और ये सेकंड पार्ट है। इसमें आपको मैं दिखाऊंगा कि कालिदास जी कहाँ रहते थे, तो वो उस टाइम में कैसा दिखता था और इस टाइम में कैसा है। मैं आपको वो पूरा जगह दिखाऊंगा जहाँ की कालिदास जी रहते थे और जहाँ पे कालिदास जी डाल को काटते रहते थे उसी डाल पे वो बैठे भी रहते थे। वो सारी चीजें मैं आपको दिखाऊंगा। तो ब्लॉग में बने रहे और देखते रहे Sonu Show और एंजॉय करें पार्ट टू। और पार्ट वन आपने नहीं देखा है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप देख लेना। सो ब्लॉग में बने रहे, thank you.
So hello दोस्तों, अभी हम लोग पहुंच चुके हैं उस जगह पे और आप देख सकते हो कि ये उसका एंट्रेंस गेट है और ये एक सामने बिल्डिंग दिख रही है। देखते हैं कि ये क्या है, वो तो वहाँ पे जाने से ही पता लगेगा। तो चलिए चलते हैं इसके अंदर और पता लगाते हैं कि क्या क्या है। तो अभी हम लोग यहाँ पे पहुँच चुके हैं और ये दिखने में काफ़ी खूबसूरत है और काफ़ी अच्छा दिख रहा है। मैंने सोचा कि यहाँ पे कुछ लिखा है तो आप लोगों को दिखाया जाए, बट आप तो यही वो जगह है जहाँ पे कि कालिदास जी रहते थे। तो अभी इस जगह को हनुमान जी के मंदिर में बदल दिया गया है। यहाँ पे अब हनुमान जी का मंदिर है। तो चलिए अंदर चलते हैं और आपको दिखाते हैं कि कैसा है वो मंदिर। आप देख सकते हो कि उस पर जय श्री राम जो है वो लिखा हुआ है। तो हमने ऐसे प्रणाम किया और हम लोग मंदिर के अंदर गए और यहाँ पे हनुमान चालीसा लिखा हुआ है और वो रहे हमारे बजरंगबली। तो इन्हें प्रणाम हम लोगों ने किया और हम लोगों ने देखा और काफ़ी खूबसूरत जगह लगा ये मुझे। फिर आप देख सकते हो कि यहाँ पे बिल्डिंग का वो पूरा स्ट्रक्चर है और इस चीज़ को अब मंदिर में बदल दिया गया है। तो चलिए और भी आपको अच्छी अच्छी चीज़ें दिखाते हैं। और जब मैं उच्चैठ दुर्गा स्थान गया और वहाँ पे मैंने माता की पूजा की और वहाँ से मैंने इस चीज़ की कहानी सुनी, तभी से मेरी ये इच्छा थी कि मैं यहाँ पे आऊँ और हर एक चीज़ को देखूँ। चूँकि हम लोगों ने बचपन में बहुत सी कालिदास जी की कहानियाँ सुनी हुई है, जिसमें कि सबसे फेमस था जिस डाल को वो काटते रहते थे उसी डाल पे वो बैठे रहते थे। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे सारी इमेजेस लगी हुई है और ये आप देख रहे हो कि ये वही इमेज है जो कि मैंने आपको बताया था कि वो जिस डाल पे बैठे हुए हैं उसी डाल को वो काट रहे हैं। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे लिखा भी हुआ है कुछ कुछ, तो काफ़ी अच्छा लगता है और काफ़ी बढ़िया लगा जब मैं यहाँ पे आया ये चीज़ देख के कि आप देखो कि कितना खूबसूरत है। ऐसे ऐसे और एक दो और इमेजेस हैं वहाँ पे। तो यहाँ पे ये एक स्कूल है। फिर हम लोग थोड़ी सी आगे गए और देखे एक तालाब था, हम लोग इधर अपने भाषा में पोखर कहते हैं। फिर हम लोगों ने सोचा शायद उस ज़माने में इधर ही चारों तरफ शायद पानी आ गया होगा, यहीं से उन्होंने जंप लगाई होगी। तो फिर हम लोग थोड़े से पीछे आए तो हम लोगों ने देखा कि यहाँ पे तीन चार जो काली माता है और दुर्गा माता सबकी इमेज बनी हुई है। अब देख ये देखो कि यहाँ पे माता का जो है वो इमेज है, देख सकते हो ये काली माता का इमेज है। तो एक्चुअली में मैं यहाँ ये देखने आया था कि ये जगह अभी दिखता कैसा है, और जब मैं आया तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा कि इतिहास का इतना बड़ा जो कहानी है वो हमारे इधर घटित हुआ था। बट दुख इस बात का है कि बहुत से लोग इस जगह को अभी भी नहीं जानते हैं और इस जगह की जो कहानी है उसे नहीं जानते हैं। मुझे यहाँ पे आके काफ़ी अच्छा लगा और काफ़ी अच्छा महसूस हुआ क्योंकि यहाँ की जो इतिहास है, इस जगह की जो इतिहास है वो अपने आप में बहुत बड़ी है। थोड़ी बहुत इस जगह को और अच्छे तरीके से रखा जा सकता है, गवर्नमेंट इस पर ध्यान दे तो ये बहुत अच्छी टूरिस्ट प्लेस बन सकती है। आफ्टर ऑल यहाँ पे आके काफ़ी अच्छा लगा। Thank you.
तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये ब्लॉग पसंद आया होगा। Thanks for watching, keep watching Sonu show, bye.